हलो स्टुडेंट वालकम तो अनलाइन क्लास तोडेज़ अवाट सब्चेक्ट इस एन वी तोडेज़ एक्स्प्लीन अबाउट चैप्टर नमबर 16 गेम वी प्ले यानि खेल जो हम खेलते हैं यहां पे स्टैपू नाम का एक गेम है जो कुछ बच्चे खेल रहे हैं हम उसके में पढ़ेंगे सो लाइट स्टार्ट अवर टुडेज़ क्लास अल दू चैप्टर वर प्लेइंग स्टैपू इन दे लैन अवंतिका एंड हर सिस्टर नंदीता वर अल्सो प्लेइंग तो सारे जो बच्चे है वो स्टैपू खेल रहे थे अवंतिका उसकी बैन नंदीता नंदीता को जो गेम है वो खेलने नहीं आ रहा था अवंतिका ने उसको कहा लिसन टू मी केरफुली मुझे ध्यान पूर्वक सुनों ध्यान से सुनों नंदीता अंडर्स्टैंड इस गेम थ्रो दा मार्क मार्कर अब यह जो हैना गेम है वो मार्कर समझने की कोशिश करो तेकश जो मार्कर है उसको तुमको क्या करना है तटन ने वो कश चोड़के तुमको दूसरे बॉग्स में ऌनलेग में जंप करना है You can put both your feet down together only in the boxes made to 4, 5 and 7, 8 और तुम जो अपने दोनों पेर कहां पर रख सकती हो 4, 5 में और 7, 8 में Your feet should not touch the lines पर इसका धियान रखना है कि तुम्हारा पेर है वो lines से touch ना हो If it touch, you are out of the game अगर वो touch हो गया तो तुम game से बाहर हो जाओगी When you reach the last box जैसे तुम last box में पहुचती हो Turn around, फिर तुम्हें घूम जाना है When coming back, जब तुम बाहर यनि बापस आती हो Pick up the marker and bring it back Marker को उठाना है और तुम्हें वापस लेके आना है Now throw the marker in the next box फिर उसी तरह ही तुमको Marker को next box में डालना है Similarly keep throwing the marker in all the box One by one and continue the game इसी तरह one by one सारे boxes में Marker को fake ना है और इसी तरह game पूरा complete करना है अवंतिका चाची You will play अवंतिका अपनी चाची से पूस्ती है क्या आप खेलोगी चाची Do you think I do not know how to play hopes coach क्या तुमको ऐसा नहीं लगता कि मुझे कैसे यनि hopes coach खेलना है ये पता नहीं है At your age we played so many different game तुमारे ये ना उमर में हम लोग बहुत से अलग-अलग game खेलते थे नंदिता Which game did you play चाची कौन सा game तुम खेलते थे चाची ऐसा नंदिता ने question किया चाची लंगडी, टांग, हाइडन सिक्स, सेवन ताइल्स And so many more in Kabaddi, our team was the best among ten village तो चाची एना कहती है, game का नाम बताते हुए कि एना में लंगडी खेल चुकी हूँ चुपम चुपाई, हाइडन सिक्स, सेवन ताइल्स और Kabaddi जैसे game में तो में दस गाहों से भी हमारी टीम आगे थी रजत, चाची, how did you get so many time तो रजत ने पूछा कि चाची, आपको इतना सारा time कैसे मिल जाता था We hardly get any time to play हमको तो बहुत मुश्किल से आना समय मिलता है खेलने के लिए चाची, you are so busy चाची, you are so busy watching TV all the time तो चाची आना कहती है कि तू मैं टीवी देखने में ही इतना busy रहते हो नंदीटा, चाची, did चाचा प्ले इस गेम टू? तो नंदीटा ने भी एक question पूछा कि चाचा आना भी ये गेम खेलते है चाची, your चाचा says that he used to play Marble, Seven Tiles, Versatility, Kabaddi, Gilly Dunda and so many other game the whole day तो तुमारे चाचा है वो दूसरे बहुत सारे गेम खेलते हैं like Marble, Seven Tiles, Versatility, Kabaddi, Gilly Dunda and so many other game while flying kites, he would even forget his meal यानि पतंग उडाते हुए तो वो अपना lunch करना भी भूल जाते थे meal का मतलब है lunch, नंदिता, चाची, do you do come and play नंदिता चाची को invite करते हुए कहती है कि आओ और हमारे साथ खेलो चाची started playing with the children चाची जो है वो बच्चों के साथ खेलना चालू करती है they had been playing just for a short while when it started running तो वो यानि खेली रहते फिर दोड़ने लग गए all the children oh no सब बच्चे अरे नहीं चाचा let us go to my house चाची ने सबको कहा कि चलो मेरे घर पे we will play inside हम अंदर खेलेंगे the children were happy to hear this तो बच्चे थे वो और ये सुनके खुश हो गए all the children, सारे बच्चे come on let us go to चाची's house to play चलो हम लोग चाची के घर जाते हैं खेलने के लिए the children come to चाची's house जो बच्चे थे वो और चाची के घर आए inside the house चाचा और बुआ वर playing chess घर के अंदर बुआ और चाचा जो थे वो chess खेल रहे थे अवंतिका what should we play अवंतिका ने पूछा कि हम क्या खेलेंगे रचत let us play house house चलो हम घर घर खेलते हैं many children yes let's play house house तो बाकी के लिए बच्चे भी बोलते हैं कि चलो घर घर खेलते हैं रजत if we had a doll अगर हमारे पास एक गुडिया होती we could have play with it तो हम उसके साथ खेलते हैं चाची do you want a doll चाची ने पूछा कि तुमको कोई गुडिया चाहिए let us make one right away तो हम बनाते हैं उसको चाची took out some old clothes चाची कुछ ने पूराने कपड़े निकाले चाची की मदद से चिल्रन ने क्या बनाया डॉल बनाया some children wanted to play कैरम और अदर लूडो कुछ बच्चे ना कैरम खेलना चाहते थे यह तो कुछ बच्चे लूडो खेलना चाहते थे they formed group and started playing उन्होंने group बनाया और खेलना चालू किया write the name of all the game mentioned in the lesson in the table below यानि आपको क्या करना है lesson में जितने भी games के नाम दिये है नीचे table में आपको mention करना है make a arrow in front of those game that one played indoor यानि उस game के सामने arrow करना है जो हमारा indoor game है यानि इंडिया में खिले जाने वाला game है and make a tree don't forget write the number of playing needed for the game if some other things are also need to play the game then write their name as well ठीके इस game के साथ दूसरे जो आपको game याद हो तो आप वो भी लिख सकते हो do you play any game similar to hope scotch hope scotch की तरह तुम कोई एना similar game आपने खेला है what do you call it तो तुम उतको क्या कहते है अगर खेला है तो draw the figure that you make a play make to play the game in the space below नीचे है ना तो नीचे है ना एक box दिया गया है अगर तुमको hope scotch से similar कोई एना game पता है तो उसका drawing आपको यहाँ पे draw करना है do you play some game with your family member which game and with whom क्या तुमने अपने family members के साथ कोई game खेला है अगर खेला है तो कौन सा उसका नाम आपको नीचे mention करना है do you know the name of any famous sports person in your area अगर आपके area में कोई famous sports person है तो उसका नाम आपको यहाँ पे mention करना है और वो कौन से game से है ना associate है उसका name भी आपको mention करना है how many games do you know which we play with the ball ऐसा कौन से game है जो हम ball से खेलते है उसका नाम आपको इस circle में लिखना है have you heard of सानिया मिर्जा क्या तुमने सानिया मिर्जा के बारे में सुना है she also play a ball game वो भी एक ball game खेलती है find out which one and write its name आपको find out करना है कि वो कौन सा game है और यहां पर लिखना है which game do you like the most तुमको कौन सा game सबसे ज़्यादा परसंद है find out from the elder in your family and or in the neighborhood which game did they play when they were children आपको अपके घर में जो elder है जो बड़े है उनको पूछना है कि वो अपने childhood में कौन से game खेलते थे match the riddles with the picture write the name of the game in the given space ठीक है आपको यहां पर riddles दिये हुए है वो picture से match करना है उसके names लिखने है beside playing what else do you do playing के अलावा आप क्या करते हो यहां पर आपको mention करना है beside their work वो work के अलावा what else do you do your family member do यह आना कामों के अलावा तुमारे family member और क्या करते है color the picture which show what your family member do in their free time उस picture को color करना है जो आपके family member अपने free time में करते है if you want to add more you can write and draw in the blank space अगर आपके family member और भी काम करते है अपने free time में तो यहां पर blank box दिया हुआ है यहां पर आप नाम लिखके उसे color करके fill up कर सकते हो okay it is enough for today we will meet in our next class with new video so bye